सुनते हैं फड़िश्वरनाथ रेडू जी की कहानी पंचलाइट पिछले 15 दिनों से दंड जुर्माने की पैसे जमा करके महतो टूली के पंचों ने पेट्रोमेक्स खरीदा है इस पर रामनौमी के मेले में गाउं में सब मिलाकर 8 पंचायते हैं हर एक जादी की अलग-अलग सभा जट्टी है सभी पंचायतों में दरी, जाजिम, सत्रणजी और पेट्रोमेक्स है पेट्रोमेक्स जिसे गाउं वाले पंचलाइट कहते हैं पंचलाइट खरीदने के बाद पंचों ने मेले में ही तै किया दस रुपए जो बच गए हैं इससे पूजा के समकरी खरीद ले जाए बिना नेम टेम के कल कबजे वाली चीज़ का पुन्याह नहीं करना चाहिए अंग्रेश बहादूर के राज में भी पुल बनाने से पहले बली दी जाती थी मेले से सभी पंच दिन दहाडे ही गाउं लोटे सबसे आगे पंचायत का छड़ीदार पंच लाइट का डिब्बा माथी पर लेकर और उसके पीछे सरदार, दिवान और पंच वगएरह गाउं के बाहर ही ब्रामर टोले के फुटंगी जाने टोक दिया कितने में लाल्टेन खरीद हुआ मतो देखते नहीं पंच लाइट है बामन टोली के लोग ऐसे ही इताब करते हैं अपने घर के धिवरी को भी बिजली बत्ति कहेंगे और दूसरों के पंच लाइट को लाल्टेन टोले भर के लोग जमा हो गए औरत, मर्द, बूढे, बच्चे सभी काम का छोड़ कर दोड़ाए चल रहे, अपना पंच लेट आया है पंच लेट चड़ीदार अगनू महतो रह रह कर लोगों को चेतामनी देने लगा हाँ, दूर से, जरा दूर से छोचा मत करो, ठेस न लगे सरदार ने अपनी इस्त्री से कहा सांश को पूजा होगी जल्दी से नहाद होकर चोगा पेड़ी लगाओ टोले की किरतन मंडली के मुलगैन ने अपने भगतिया पच्चकों को समझा कर कहा देखो, आज पंच लेट की रोशनी में किरतन होगा बिताले लोगों से पहले ही कह देता हूँ, आज यदि आखर धरने में डेड़ वेड़ हुआ तो दूसरे दिन से एकदम बैकाट औरतों की मंडली में गुलरी काकी, गोसाई का गीत गुन-गुनाने लगी छोटे-छोटे बच्चों ने उत्सा के मारे बेवज़ शोरगूल मचाना शुरू किया सूरज रूबने की एक घंटा पहले से ही टोले भर के लोग सरदार के दरवाजे पर आकर चमा हो गए पंचलेट, पंचलेट पंचलेट के सिवा कोई कप नहीं, कोई दूसरी बात नहीं, सरदार ने गड़गोडी पीते हुए कहा दुकानदार ने पहले सुनाया पूरे पांच कोड़ी पांच रुपए मैंने कहा कि दुकानदार साहिब यह मत समझे कि हम लोग एकदम देहाती है बहुत बहुत पंचलेट देखा है इसके बात दुकानदार मेरा मून देखने लगा बोला, लगता है आप जादी के सरदार है, ठीक है जब आप सरदार होकर खुद पंचलेट खरिदने आए हैं, तो चाहिए पूरे पांच कोड़ी में आपको दे रहे हैं दिवान जी ने कहा, अलबत्ता दुकानदार ने नोकर को डांटते हुए कहा, क्यों रहे दिवान जी की आँखों के आगे धुर खेल करता है, दे दो बक्सा तोले के लोगों ने अपने सरदार और दिवान को स्रथावरी निगाहों से देखा छड़ीदार ने औरतों की मंडली में सुनाया रास्ते में संसन बोलता था पंचलेट, लेकिन इन मौके पर लेकिन लग गया रूदल साबनिये की दुकान से तीन बोतल के आसंते लाया और सवाल पैदा हुआ पंचलेट को जलाएगा कौन यह बात पहले किसी के दिमाग में नहीं आई थी पंचलेट खरीदने के पहले किसी ने न सूचा खरीदने के बाद भी नहीं अब पूजा के सामगरी चौक पर सची हुई है किरतनिया लोग खोल ढोल कर ताल खोल कर बैठे हैं और पंचलेट पड़ा हुआ है गाउं वालों ने आज तक कोई ऐसी चीज नहीं खरीदी जिसमें जलाने बुझाने का जणजटो कहावत है ना भाई रे गाए लोँ तो दुहे कौन लो मजा अब इस कल कबजे वाली चीज को कौन बाले यह बात नहीं कि गाउं भर में कोई पंचलेट बालने वाला नहीं हर एक पंचायत में पंचलेट है उसके जलाने वाले जानकार है लेकिन सवाल है कि पहली बार नेम टेम करके शुभलाव करके दूसरी पंचायत के आदमी की मदद से पंचलेट जलेगा इससे तो अच्छा है पंचलेट बढ़ा रहे जिंदगी फरताना कौन से है बात बात में दूसरे टोले के लोग कूट करेंगे तुम लोगों का पंचलेट पहली बार दूसरे के हाथ से ना ना पंचायत की इज़द का सवाल है दूसरे टोले के लोगों से मत कहिए चार उमूर उदासी चा गई अंधेरा बढ़ने लगा किसी ने अपने घर में आज धिवरी भी नहीं चलाई थी आज पंचलेट के सामने धिवरी कौन बालता है सबकी ये कराय पर पाने फिर रहा था सरदार, दिवान और छड़ीदार के मुँँ में भोली नहीं पंचो के चेहरे उतर गय थे किसी ने दभी हुई आवाज में कहा कल कबजेवाली जीच का नखरा बहुत बड़ा होता है एक नोजवान ने आकर सूच ना दी राजपूत ठोली के लोग हस्ते हस्ते पागल हो रहे हैं कहते हैं कान पकड़कर पंचलैट के सामने पांच बार उठो बैठो तुरंत जलने लगेगा पंचो ने सुनकर मन ही मन कहा भगवान ने हसने का मौका दिया है हसेंगे नहीं एक बोड़े ने आकर खबर दी रूदल साबनिया भारी बतंगड आदमी है कह रहा है पंचलैट का पंपू जड़ा होसियारी से देना गुलरी काके की बेटी मुन्री के मूँ में बार बार एक बात आकर मन में लोट जाती है वह कैसे बोले वह जानती है कि गोधन पंचलैट बाल ना जानता है लेकिन गोधन का हुक का पानी पंचायत से बंद है मुन्री की मा ने पंचायत से फर्याद की थी कि गोधन रोज उसकी बेटी को देखकर सलम सलम वाला सलीमा का गीत गाता है हम तुम से मुहुबत करके सलम पंचो की निगाप पर गोधन बहुत दिन से चढ़ा हुआ था दूसरे गाउं से आकर बसा है गोधन और अब टोले के पंचो को पांचो बारी खाने के लिए भी कुछ नहीं दिया परवाही नहीं करता है बस पंचो को मौका मिला दस रुपए जुर्वाना नौदेने से हुक का पानी बंद आज तक गोधन पंचायत से बाहर है उससे कैसे कहा जाए मौनरी उसका नाम कैसे ले और उधर जाती का पानी उतर रहा है मौनरी ने चालाकी से अपनी सहेली कनेली के कान में बाद डाल दी कनेली चिगो चिद चिन कनेली मौसकुरा कर रह गई गोधन तो बंद है मौनरी बोली तो कह तो सरदार से गोधन जानता है पंचलाड वालना कनेली बोली कौन गोधन जानता है वालना लेकिन सरदार ने दिवान की ओर देखा और दिवान ने पंचो की ओर पंचो ने एकमत होकर हुक का पानी बंद किया है सलीमा का गीत गाकर आँख का इशारा मारने वाले गोधन से गाओं भर के लोग नाराज थे सरदार ने कहा जाती की बंदिश क्या जबकि जाती की इश्जत ही पानी में वही जा रही है क्योंची दिवान दिवान ने कहा ठीक है पंचो ने भी एक स्वर में कहा ठीक है गोधन को खोल दिया जाए सरदार ने छड़ीदार को भेजा छड़ीदार वापस आकर बोला गोधन आने को राजी नहीं हो रहा है कहता है पंचु की क्या फर्तीत है कोई कल कब जब इगड़ गया तो मुझे दंडी जुर्माना भरना पड़ेगा चड़िदार ने रोनी सूरत बना कर कहा किसी तरह गोधन को राजी करवाईए नहीं तो कल से गाउ में मुझे दिखाना मुश्किल हो जाएगा गुलरी काकी बोली जरा मैं देखू कहके गुलरी काकी उठकर गोधन की जोपड़े की उर गई और गोधन को मना लाई सभी के चेहरे पर नहीं आशा की रोशनी चमकी गोधन चुक्चप पंचलैट में तेल भरने लगा सरदार की इस्तरी ने पूजा की सामगरी के पास चक्कर काटती हुई विल्ली को भगाया किरतन मंडली का मुलगैन मुर्चल के बालों को सवारने लगा गोधन ने पूछा इस्पिरीट कहा है? बिना इस्पिरीट के कैसे चलेगा लो मजा अब यह दोसरा बखेडा खड़ा हुआ सभी ने मनही मन सरदार, दिवान और पंचू की बुद्धी पर अविश्वास प्रकट किया बिन बूजे समझे काम करते हैं ये लो उपस्तित जन समूँ में फिर मायो सी चा गई लेकिन गोधन बड़ा होश यार लड़का है बिना इस्पिरीट के ही पंचलेट जलाएगा थोड़ा गरी का तेल लादो मुनरी दोड़ कर गई और एक मलसी गरी का तेल ले आई गोधन पंचलेट में पंप देने लगा पंचलेट की रेश्मी थैली में धीरे धीरे रोशनी आने लगी गोधन कभी मूँ से फूकता कभी पंचलेट की चा भी घुमाता थोड़ी देर की बाद पंचलेट से संसना हट की आवाज निकलने लगी और रोशनी बढ़ती गई, लोगों के दिल का मैल दूर हो गया गोधन बड़ा कावे लड़का है अंत में पंचलाइट की रोशनी से सारी टोली जगमगा उठी तो किर्टनिया लोगों ने एक स्वर में महाबीर स्वामी की जैध्वनी के साथ किर्टन शरो किया पंचलाइट की रोशनी में सभी के मुस्कुराते हुए चेहरे इसपश्ट हो गए गोधन ने सबका देल जेत लिया मुनरी ने हसरत भरी निगा से गोधन की ओर देखा आखे चार हुई और आखों ही आखों में बाते हुई कहा सुना माफ करना मेरा क्या कसूर सरदार ने गोधन को बहुत प्यार से पास बुला कर कहा तुमने जाती की इज़त रखी है तुम्हारा साथ खों माफ खुब गाव सलीमा का गाना गुलरी काकी बोली आज रात मेरे घर में खाना गोधन गोधन ने फिर एक बार मुनरी की उर देखा मुनरी की पलके जूग गए किर्तनिया लोगों ने एक किर्तन समाप्त कर जैध्वने की जै हो जै हो पंच लैट के प्रकाश में पेड पोधों का पत्ता पत्ता पुलकित हो रहा था धरने बात